Hello friends, welcome back to in our YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो वैकेंसी को लेकर के है जो यूटिलिटी पावर टेक लिमिटेड की कम तरफ से आई है, जो कि एक जॉइंट वेंचर है एनटीपीसी लिमिटेड का और रिलायंस इंफ्रा लिमिटेड का। इसमें friends assistant loco driver trainee की पोस्ट पर वैकेंसी आई है। तो सबसे पहले आप इसके बारे में पहले से आपको बहुत कुछ अपडेट मिल चुका होगा, लेकिन आज की इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट पे और इम्पोर्टेंट चीज़ बताएंगे जो आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ तो आप लोगों के मन में ये डाउट होगा कि ट्रेनिंग के बाद आपकी सैलरी क्या होगी, तो वो इस बार इस वीडियो में हम आपको पूरा बता देंगे, बिल्कुल वही सैलरी आपको मिलने वाली है। दूसरी चीज़, इसमें हर कोई अप्लाई नहीं कर सकता है, ओनली जो असम स्टेट के जो फोर डिस्ट्रिक्ट हैं, जो कि पहले नंबर पे लिखा है, जिसमें आपका कोकराझर, चिरंग और बक्सा और उदलगुरी, इन फोर डिस्ट्रिक्ट के ही कैंडिडेट जो आईटीआई स्टूडेंट हैं, जिन्होंने फिटर, इलेक्ट्रीशियन, डीजल मैकेनिक, इन तीन ट्रेडों में से किसी भी एक ट्रेड में आईटीआई कोर्स कंप्लीट किया गया हो और गवर्नमेंट एफिलिएटेड हो वो कोर्स, मींस किसी भी डिस्टेंस लर्निंग के थ्रू कोई वो कोर्स नहीं हुआ हो और ना ही वो कोर्स अभी ऐसा हो कि अपेयरिंग में हो, ऐसे कैंडिडेट एलिजिबल नहीं होंगे जिन्होंने गवर्नमेंट एफिलिएटेड आईटीआई कोर्स मतलब इंस्टीट्यूट से fitter, electrician and diesel mechanic trade से आईटीआई किया है, वो इसके लिए एलिजिबल हैं और टेंथ उनको अपनी पास होनी चाहिए। ठीक है, दूसरी चीज़ ये है कि फ्रेंड्स इसमें आ, वही स्टूडेंट अप्लाई करें जिनकी एज ज़्यादा हो चुकी हो, क्योंकि सबसे पहली चीज़ ये जो जॉब है वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, जो फाइव ईयर का कॉन्ट्रैक्ट रहेगा। दूसरी चीज़, इसमें आपको ज्वाइनिंग के टाइम पे छः लाख साठ हज़ार का आपको सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड भरवाना है, भरवाया जाएगा। तो यदि सपोज आप उस पीरियड में किसी दूसरी जॉब में फाइनल सिलेक्शन ले लेते हैं और फिर उस जॉब को ज्वाइन करते हैं, तो फिर आपको यहाँ पे छः लाख साठ हज़ार का आपको बॉन्ड भरना पड़ेगा, तो वो आपके लिए बेनिफिशियल नहीं रहेगा। सो, जो स्टूडेंट की एज अभी कम है वो इसको अप्लाई करते हैं तो कर लें, और लेकिन फाइनल सिलेक्शन लेने के बाद उसको ज्वाइन ना करें, क्योंकि यदि फिर किसी अदर डिपार्टमेंट में आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा या फाइनल हो जाएगा तो फिर इसको आप ज्वाइन नहीं कर पाओगे। वैसे भी ये फाइव ईयर आफ्टर आपको इसको छोड़नी पड़ेगा। सो मेनली ये जो जॉब है वो उन स्टूडेंट्स के लिए अपॉर्चुनिटी है जो असम स्टेट में से बिलोंग्स करते हैं और इन फोर डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट के आस मतलब डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं। बात की जाए कि इसकी जो अप्लाई करने की डेट है तो वो 30 मई 2022 से स्टार्ट हो चुकी है और लास्ट डेट 19 जून 2022 तक शाम को 6 बजे तक रहेगी। सो आपको अप्लाई कर देना है। अब इसमें मैंने आपको सेवन नंबर का पॉइंट देखना है जिसमें लिखा है top 2000 approx registered candidate satisfying eligible criteria in order to in order of merit based on their 10th class percentage shall be issued admit card for written examination. Means merit केवल टेंथ के आपके रिजल्ट से बनाई जाएगी और उसमें 2000 जो कैंडिडेट हैं, 2000 कैंडिडेट के लिए एडमिट कार्ड जारी कराया जाएगा और उन्हीं का एग्जामिनेशन रिटर्न तरीके से लिया जाएगा। मीन्स सभी स्टूडेंट जिन्होंने अप्लाई किया है सभी का रिटर्न एग्जाम नहीं होगा, सभी का एडमिट कार्ड नहीं आएगा, टॉप 2000 कैंडिडेट का ही आएगा। फिर इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आपका टेंथ नंबर का पॉइंट है, नब्बे दिन मीन्स आपके तीन महीने की ट्रेनिंग चलेगी जिसमें आपको सेवन थाउजेंड रुपी आपको ट्रेनिंग पीरियड में मिलेगा। उसके बाद आपको कितना रुपया मिलेगा वो हम आपको बताते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ यहाँ पे उन्होंने बताया है कि selected candidate shall be provided ninety day Assistant loco driver training by Indian Railway. यदि इंडियन रेलवे से ये ट्रेनिंग कराते हैं और उसके बाद फिर उन्होंने आप देखेंगे कि इलेवन नंबर का point, on successful completion of training these candidate will be engaged on contractual engagement and deployed for assessment assignment at UPL Bongaigaon at minimum base rate for highly skilled category. Highly skilled category से एक क्लियर हो जाता है कि सैलरी आपकी अच्छी रहेगी, जो डेली वेजेस का जो रेट है वो अच्छा रहेगा। As per the central government notification for area C, चूँकि जिस डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को जॉब मिलेगी वो एरिया सी में ही है। आपको पता भी होगा कि हमारे जो इंडिया में सेवन सिस्टर स्टेट हैं वहाँ की इकोनॉमी या वहाँ का फाइनेंशियल इतना बहुत बेटर नहीं है जो अदर स्टेटों का है। सो, वहाँ की जो सिटी है इतनी ज़्यादा डेवलप भी नहीं है, मीन्स ऐसी नहीं कि सारी सिटी नहीं, तो वहाँ का जो एरिया है वो एरिया सी कैटेगरी में आएगा, उसी के अकॉर्डिंग आपको अदर अलाउंसेस भी मिलेंगे। सबसे पहली चीज़ यदि आपके कहा जाए तो एक रेलवे का भी लोको ड्राइवर जो होता है इंडियन रेलवे का, उसकी भी बेसिक सैलरी उन्नीस हज़ार नौ सौ होती है जब वो ज्वाइन करता है, लेकिन उस टाइम पे भी उसकी जो in hand salary almost forty thousand fifty thousand के अबव होती है, क्योंकि उनको अलाउंसेस अच्छे मिलते हैं। यदि इसमें देखा जाए तो आपको रनिंग अलाउंस मिलेगा, जो क्योंकि आप लोको ड्राइवर हैं, असिस्टेंट लोको ड्राइवर है ना, तो आपको रनिंग अलाउंस मिलेगा क्योंकि आप ट्रेन को दौड़ा रहे हो, चला रहे हो, तो रनिंग अलाउंस आपको बहुत ज़्यादा मिलता है। पर डे का हो सकता है आपको एट हंड्रेड रुपी पर डे मिले, तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड तो आपकी सैलरी में वो ही जब जाएगा, और फिर जो आपकी बेसिक रहेगी उन्नीस हज़ार नौ सौ के समथिंग और अलाउंस रहेंगे, तो ऑलमोस्ट ये मान के चलो कि आपको थर्टी फाइव थाउजेंड से अबव आपको हाथ में मिलेगी इन हैंड सैलरी, ठीक है। फिर नेक्स्ट लिखा है कि candidate are advise to keep checking the website regularly for any information updates. So आपको फ्रेंड्स ध्यान रखना है, जो मेनली असम स्टेट के इन फोर डिस्ट्रिक्ट कोकराझार, चिरगंज, बक्सा, उदलगिरी, इन फोर स्टेट से बिलोंग्स करते हैं, रेसिडेंट हैं, तो इनको अप्लाई ज़रूर करना चाहिए। स्पेशली जो ओवर एज होने की कंडीशन में उनको अप्लाई ज़रूर करना चाहिए, और जो fitter electrician diesel mechanic trade वाले स्टूडेंट है वो ही इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो आप अप्लाई करिए। कम एज वाले स्टूडेंट है तो इसमें ये नहीं कि आप अप्लाई ना करो, अप्लाई करो, एग्जाम दो। एग्जाम देने के बाद यदि फाइनल सिलेक्शन हो जाता है तो आप इसको ज्वाइन इसलिए नहीं करना क्योंकि फिर यदि आप अदर डिपार्टमेंट पे चले जाओगे तो फिर आपको छः लाख साठ हज़ार का सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड आपको देना पड़ेगा। तो आप इसको ज्वाइन मत करना, बट अप्लाई कर सकते हो। देखिए अभी प्रेजेंट टाइम में कोई ऐसी वैकेंसी आ भी नहीं रही है, तो आप अपने को एक टाइप से आजमा सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करो, टॉप 2000 में आप सिलेक्ट हो जाते हो तो आप एग्जाम दो। इसी तरीके से आपको करना है। सो वैकेंसी ठीक है, आपको सैलरी अच्छी मिलेगी। ये नहीं सोचना कि सात हज़ार रुपये आपको ट्रेनिंग पीरियड में मिल रहा है तो कम मिल रहा है, उसके बाद आपकी सैलरी बहुत अच्छी होगी। ठीक है, तो यही आपको अपडेट देना था जॉब से रिलेटेड। बाकी और भी जो जॉब रिलेटेड अपडेट होगी आपको प्रोवाइड कराते जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।